नमस्ते, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में आप जानेंगे कि mutual fund में 80% जो रूल है वो क्या होता है। तो सिंपल भाषा में ये mutual fund में जो इन्वेस्ट करते हैं, अगर आप ऐसा इन्वेस्ट करते हैं mutual fund में, तो mutual fund के लिए एक रूल बनाया गया है सेबी के माध्यम से। यहाँ पे ये बताया गया है कि आप 80% जो आपका एसेट है, यानी कोई भी mutual fund जो है 80% से ज़्यादा एक स्पेसिफिक कंपनी में इन्वेस्ट नहीं कर सकता या स्पेसिफिक सेक्टर में इन्वेस्ट नहीं कर सकता। तो फॉर एग्जांपल अगर आपने एक इक्विटी mutual fund में आपने पैसा डाला हुआ है, उस कंपनी को यानी उस mutual fund को जो है 80% से ज़्यादा एसेट एक सेक्टर में आप वो इन्वेस्ट नहीं कर सकते। सो, अगर आपने फॉर एग्जांपल एक आईटी सेक्टर फंड में आपने इन्वेस्ट किया है तो वो एक स्पेसिफिक कंपनी में 80% से ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं कर सकता है। वहाँ पे उस आईटी इंडेक्स में यानी उस इंडस्ट्री में जितने भी सारे दूसरे स्टॉक्स हैं वहाँ पे भी उसको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। मेन रीज़न ये है मेन रीज़न ये है कि यहाँ पे डाइवर्सिफिकेशन होना पड़ेगा। नहीं तो अगर फॉर एग्जांपल 80% से ज़्यादा अगर एक कंपनी के स्टॉक में डाला हुआ है, वहाँ पे रिटर्न अच्छा नहीं आएगा, तो फिर वहाँ पे जो इन्वेस्ट पैसा तो आपका है, आपका आपने पैसा लगाया, तो फिर आपका जो रिटर्न है वो भी नेगेटिव हो सकता है। मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी आप डाइवर्सिफाई करते हैं तो आप अपना रिस्क को रिड्यूस करते हैं। ये सिर्फ ना सिर्फ इक्विटी mutual fund में एप्लीकेबल है, हर एक टाइप के mutual fund में एप्लीकेबल होता है, डेट mutual fund में भी ये एप्लीकेबल होता है। इसलिए जब भी आप mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इस चीज़ पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि यहाँ पे ये 80% वाला रूल फॉलो किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है, क्योंकि सेबी इसको मेक श्योर करते हैं कि इसको फॉलो किया जा रहा है। और यहाँ पे आपको ये भी देखना है कि बहुत सारे mutual fund अगर एक स्पेसिफिक स्टॉक में अगर उन्होंने बहुत ज़्यादा पैसा डाल के रखा हुआ है तो उसका जो रेवेन्यू है या उसका जो रिटर्न है, रेवेन्यू नहीं, उसका जो रिटर्न है वो ऊपर नीचे हो सकता है depending on that specific stock which is very very risky. तो ऐसे ही अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है, ऐसे ही अगर आपको डिटेल में सीखना है तो आप हमारे वेबसाइट www.profitnama.com पे जाकर विजिट करें और वहाँ पे ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव चीज़ें आप सीख पाएंगे। और उसी के साथ हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नियमित अपडेट्स पाने के लिए कैसे आप इन्वेस्टिंग कर सकते हैं और वेल्थ क्रिएशन के बारे में ज़्यादा सीख पाएंगे। Thank you for watching this video.